हेलो एवरीवन, milikitchen में आप सबका स्वागत है। आज हम pressure cooker में पुलाव बनाने जा रहे हैं। तो एक pressure cooker में थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा करके तेल ले लें और इसमें एक चम्मच जीरा का तड़का और चार प्याज और एक आलू छोटे छोटे टुकड़े में मैंने इसमें काट के लिया है और इसमें थोड़ा सा हल्दी और थोड़ा सा नमक जो है दे के सुनहरे होने तक आप इसको फ्राई करें। जब भी आप पुलाव बनाने जा रहे हैं तो प्याज जो है वो थोड़ा सा ज़्यादा ज़्यादा आप रखें, आ, क्योंकि टेस्टी बनता है। मतलब प्याज अगर आप डालोगे ज़्यादा ज़्यादा तो बहुत ही टेस्टी बनेगा। उसके बाद डेढ़ कटोरी मैंने चावल धुल के लिया है, वो ऐड करें। इसमें चार पाँच छोटे छोटे टुकड़े में मिर्ची काट लिया है मैंने, वो ऐड करें। डेढ़ चम्मच हल्दी, डेढ़ चम्मच नमक और दो टमाटर मैंने इसमें काट के लिया है। इन सबको सुनहरे होने तक फ्राई करें धीमी आंच पे। और जब अच्छे से फ्राई हो जाए तो इसमें डेढ़ कप के करीबन आपको पानी मिलानी रहेगी। पानी ज़्यादा ना मिलाए, पानी जो है वो आप बहुत ही हिसाब से मिलाए तो ही आपको खिले खिले से चावल मिलेंगे। पानी ज़्यादा मिल गई तो फिर जो है गीला बनता है पुलाव। उसके बाद धनिया पत्ता ऐड किया और इसको सीटी लगा दिए। तीन सीटी लगानी रहेगी और तुरंत आपको इसको खोल देना रहेगा। आप लेट खोले तो चावल जो है वो गीला मिलेंगे आपको। और तीन सीटी के बाद मैं आपको खोल के दिखा रही हूँ। देखिए कितना खिले खिले से चावल आपको मिला है। ये देखिए पुलाव कितना बढ़िया बना है। और ऊपर से जो है इसमें आप धनिया पत्ता ऐड करें। पूरा ही ऑप्शनल है, अगर आपको धनिया पत्ता पसंद है आप तभी ऐड करें, नहीं तो कोई ज़रूरी नहीं है। उसके बाद फिर देखिए ये मैं दिखा रही हूँ आपको कितने गीले खिले से चावल बने हैं। और इसको आप चाटनी के साथ, दही के साथ, नहीं तो आम के अचार के साथ, जैसे भी आपको पसंद है आप खा सकते हैं। सिर्फ दस मिनट में रेडी हो जाती है। बहुत ही इजी है, बहुत ही आसान है पुलाव।